नमस्का दोस्तों, welcome back to your channel, welcome back to your episode Google लोंच किया है Google search card दोस्तों, यहां पर मैंने भी बिनाए एक business card with my name admin technomark अगर आप search करते है Google पे admin technomark तो मेरा business card आपके सामने आज जाएगा कैसे बिनाए है उसका step मैं बताऊँगा Advantage है कि आपसे लिए portable है as compared to normal, conventional business card situation ऐसा है कि आपको अपना business card किसी को देने की जिरूत नहीं है जो पूछता है उससे बुले कि अपना नाम अभी मेरा नाम है admin technomark search करे Google पे मेरा business card उसके सामने आज जाएगा यह हम पर improvements के दरब से देखे अगर और खुद अपना email और phone number जैसे चीज़ से visibility कर पाते हैं मतलब कौन देखना चाहिए कि इसको private करना चाहिए ऐसे visibility search कर पाते है तो बहतर होता Google search card के अंदर मगर दोस्तों अभी अपना phone number हो email हो ऐसे चीज़ से अब delete कर पाऊगे उसे mandatory नहीं रखा है चले दोस्तों शुरू करते है वीडियो और देखते हैं खुद का एक business card Google search card के से बनाए मैंने खुद का बना चुका हो और दिखाता हूँ उसका procedure क्या क्या है before that do subscribe my channel and watch till the end let's start the video दोस्तों पहले आप अपने mobile पर Google app open करें Google app के अंदर आप देख सकते हैं search bar search bar पर type करें add me to Google search add me to Google search type करते ही आप देख सकते हैं एक option आएगा add yourself to Google search मतलब इसे click करते ही आप अपने Google search card set कर सकते हैं उसके लिए आपको click करना चाहिए get started get started button को click करते ही आप देख सकते हैं अगले screen पर आप देख सकते हैं आपको चुनना होगा एक Google account जिसका Google card आप create करना चाहते हैं यहां पर मैं मेरा Google account चुनता हूँ Google account पर login करते ही आप देख सकते हैं अगले screen पर आपको देना पड़ेगा आपका details पहले section पर आपको देना चाहिए आपका नाम, location, about yourself और आपका occupation इतना पहले section पर देना चाहिए आप देख सकते हैं इतना mandatory है इतना देना के बार आप देखिए next section पर कुछ और details Google card मांगता है और है आपका work details, education, hometown कौन से है आपको कोई website है तो या आपको कोई phone number, email है तो वो सब दे यह सब mandatory नहीं है अगर आप चाहिए तो दे सकते हैं आपका work, education, hometown, website और phone number with email उसके साथ ही साथ आप देखिए अगर आपके पास कोई social profile है मतलब facebook, youtube, twitter, instagram ऐसे social profiles कोई भी है तो उसको भी enter करने का जगा यहां पर है आप सही तरीके से उसे link करें यहां पर में मेरा youtube आकोन और facebook आकोन लिंक करता हूँ social profiles, email, phone number, इतियादी, details भरनने के बाद कर सकते हैं, save button प्रस करते ही आपका google search card create हो जाएगा यहां पर आप देखिए जो नाम google search card पर दिया है उस नाम से अगर google search पे enter किया तो आपका profile card पहले आज जाएगा जिसे आप अपना business card के तरह भी use कर सकते है यहां पर आपका details आएगा, आपका work क्या है, आप क्या करते है आपका mobile number, email, कोई social profiles है क्या यह सब details इस job card के अंदर, इस google search card के अंदर आज जाएगा google search card create करने के बाद अगर आप चाहते कि कुछ भी edit करना चाहते मतलब अपने phone number delete करे, email delete करे, social profile delete करे आपको क्लिक करना चाहिए, edit button, edit button क्लिक करके आप अपना google search card के अंदर, अपना details एक और बार modify कर सकते है modify करने के बाद, preview button प्रस करे, verify करे, अपना details उसके बाद save button प्रस करके, google search card details save कर सकते है दोस्तों, यहां पर मैंने भी मेरा google search card create कर चुका हूं आप google search के अंदर, admin technomark enter करके, search किया तो, google search card आपको मिल जाएगा उस पे होगा complete details regarding myself तो दोस्तों, इस वीडियो हमने देखा, कैसे आप अपना खुद का google search card बनाए अपना खुद का, अपना नाम का google search card कैसे बनाए आप देखते हैं, advantage क्या क्या है, बहुत ही advantage से, बहुत ही portable है इस वीडियो बितना ही, वीडियो चलाए तो, like करे, share करे and do subscribe channel थैंक यू जेहिन, वंदे मात्रम